Hello and welcome to renaissance 2.0। आज शुरू करते हैं class 11 की history का fourth chapter, the central Islamic lands. तो आज की इस 21st century में 100 करोड़ से ज़्यादा मुस्लिम्स हैं जो दुनिया भर में अलग अलग देशों में रहते हैं, अलग अलग भाषा बोलते हैं, अलग कपड़े पहनते हैं। ये सब अलग प्रोसेसेस से मुस्लिम्स बने हैं और जो कंडीशंस थी इनके मुस्लिम बनने की वो भी काफ़ी डिफरेंट थी। पर फिर भी इन सब की रूट्स एक जगह से मिलती हैं और वो है अरेबियन पेनिनसुला। इस चैप्टर में हम देखेंगे कि कैसे इस्लाम शुरू हुआ और कैसे दुनिया भर में फैला। एक और बात चैप्टर शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा कि इस चैप्टर में जो भी चीज़ें मैं बताऊँगा वो सीधा NCERT से ली गई हैं। Because this chapter talks about religion, इसे स्ट्रिक्टली अकेडमिक नज़रिए से पढ़ें। इस वीडियो के अंदर कई नाम ऐसे होंगे जो आप पहली बार सुनेंगे, इसीलिए I will suggest कि इस वीडियो को एक से ज़्यादा बार देखें। अगर आपको वीडियो में कोई भी डाउट आए या कोई टॉपिक समझ ना आए तो आप मुझसे सीधा इंस्टाग्राम पे बात कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हमें कैसे पता चलता है कि उस टाइम हुआ क्या था? तो इसके लिए हमें कई सारे एविडेंसेस मिले हैं जिनमें बायोग्राफीज हैं, प्रॉफिट की बातें जो कहीं लिखी गई थी जिन्हें हदीस बोलते हैं वो भी मिले हैं। अब जिस मटेरियल से ये सारी बातें पता चलती हैं उन्हें बोलते हैं अखबार, यानी आई विटनेस रिपोर्ट। अब कई बार ये अखबार ओरली एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन पास हुए हैं और कई बार लिख के, तो दोनों टाइप के अखबार मिले हैं। क्रिश्चियनिटी में चर्च जो डेटा रिकॉर्ड करते थे जिन्हें क्रिश्चियन क्रॉनिकल्स बोला जाता था, उनके रिकॉर्ड्स में भी इस्लाम की history के बारे में पता चलता है। तो ये थे इस चैप्टर के कुछ फैक्ट्स। अब क्योंकि ये चैप्टर थोड़ा बड़ा है, इसे हम स्टोरी के फॉर्म में पढ़ने की कोशिश करेंगे ताकि ज़्यादा टाइम तक ये नॉलेज रिटेन कर पाएँ। तो अब देखते हैं कि अरेबिया में इस्लाम कैसे शुरू हुआ। जिन्होंने इस्लाम धर्म की शुरुआत की थी वो थे प्रॉफिट मोहम्मद, जिन्होंने सिंगल गॉड यानी अल्लाह की वर्शिप करना शुरू किया। ये लैंग्वेज और कल्चर से अरब के थे और बाय प्रोफेशन एक ट्रेडर या सौदागर का काम करते थे। उस टाइम पे अरब्स अलग अलग ट्राइब्स यानी कबीलों में बटे हुए थे और हर कबीले का एक चीफ होता था जिसे इंटेलिजेंस और ब्रेवरी के साथ साथ फैमिली कनेक्शंस के बेसिस पे भी चुना जाता था। हर कबीले के अपने भगवान थे जिसकी वो अपने तरीके से पूजा करते थे। इनमें से ज़्यादातर कबीले खाना बदोश थे, यानी जगह जगह घूमते रहते थे। जहाँ खाना और पानी मिल गया वहाँ थोड़े टाइम के लिए सेटल हुए और फिर दोबारा निकल पड़े। मोहम्मद जिस ट्राइब के थे उसका नाम था कुराइश, जो मक्का में था और वहाँ की जो मेन मस्जिद थी उसे बोलते थे काबा, जो एक क्यूब की स्ट्रक्चर में थी। काबा को बाकी कबीलों के लोग भी बहुत पवित्र और पावन मानते थे और अक्सर वहाँ आते थे, जिसे उन्होंने हाजी का नाम दिया था। तभी अगर आपने कभी सुना हो कि जैसे हिंदुओं में अमरनाथ यात्रा होती है, वैष्णो देवी की यात्रा होती है, वैसे ही इस्लाम में हाजी की यात्रा होती है जो बहुत पावन मानी जाती है। मक्का यमन और सीरिया के बीच में पड़ता है, इसीलिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया था।
612 AD में मोहम्मद ने अपने आप को रसूल यानी मैसेंजर ऑफ गॉड डिक्लेयर कर दिया और इस तरह इस्लाम की शुरुआत हुई। इसमें उन्होंने बहुत सिंपल रिचुअल्स को सिखाना शुरू किया कि अल्लाह की वर्शिप करनी चाहिए, डेली प्रेयर्स जिन्हें सालत बोलते हैं वो करने चाहिए, अच्छे प्रिंसिपल्स को फॉलो करने चाहिए। अभी एक छोटा सा टॉपिक है इस्लामिक कैलेंडर, जिसमें कई बार क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो एक बार इसे भी देख लेते हैं। ये इस्लामिक कैलेंडर तब लॉन्च हुआ जब उमर खलीफा थे और इस्लामिक कैलेंडर का पहला साल 622 CE में मनाया गया। एक हिजरी ईयर में 354 डेज होते हैं और 12 महीने होते हैं। यहाँ हर महीना 29 या 30 दिन का होता है। यहाँ हर दिन शाम ढलने से शुरू होता है और एक हिजरी ईयर में नॉर्मल कैलेंडर के मुताबिक 11 दिन कम होते हैं, इसलिए दोनों के बीच में कंपैरिजन करना काफ़ी मुश्किल है। इसीलिए इस्लाम धर्म के सब त्यौहार, चाहे रमज़ान हो, ईद हो या हाजी हो, ग्रेगोरियन कैलेंडर यानी नॉर्मल कैलेंडर से मैच नहीं करते। अब देखते हैं कि प्रॉफिट मोहम्मद की डेथ के बाद कौन लीडर बने और उनके क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस थे। तो अब कायदे से कोई भी प्रॉफिट मोहम्मद की जगह क्लेम नहीं कर सकता था, इसीलिए उनकी जो पोजीशन थी, जो पॉलिटिकल अथॉरिटी थी, उसमें सक्सेशन का प्रिंसिपल नहीं आया। यानी ये नहीं कि मरने के बाद राजा का बेटा राजा बनेगा, नहीं। अब इससे सबको आगे आने का मौका तो मिला, पर मुस्लिम्स में लड़ाइयाँ भी बढ़ गईं। इस सिस्टम के चलते उन्होंने खलीफा का सिस्टम ईजाद किया, जिसमें मुस्लिम कम्युनिटी का लीडर खलीफा कहलाएगा। जो पहले चार खलीफा थे वो प्रॉफिट के करीबी थे और उन्होंने प्रॉफिट के काम को आगे बढ़ाया उन्हीं के बेसिक प्रिंसिपल्स को फॉलो करके। तो मोहम्मद के बाद जो पहले खलीफा बने वो थे अबू बकर। जब मोहम्मद की डेथ हुई, कुछ कबीलों ने अपने खुद के प्रॉफिट्स बना लिए और विद्रोह करने लगे। अबू बकर ने अपने टाइम में ऐसे कई विद्रोह को शांत किया। दूसरे खलीफा थे उमर, जिन्होंने उम्मा को एक्सपैंड करने की पॉलिसी बनाई। उम्मा का मतलब है एक कम्युनिटी, वो लोग जो मक्का और मदीना में रहते थे और प्रॉफिट मोहम्मद की लीडरशिप को मानते थे। इनमें मदीना के जूस भी शामिल थे। अब उमर जानते थे कि उम्मा को ऐसे ही मेंटेन नहीं किया जा सकता, उन्हें और पैसों की ज़रूरत थी। तो उन्होंने वेस्ट में बिजेंटीन एम्पायर और ईस्ट में ससेनियन एम्पायर को जीतने की सोची। 637 से 642 के बीच अरब्स ने सीरिया, इराक और इजिप्ट को अपने कब्जे में कर लिया। फिर तीसरे खलीफा थे उस्मान, जिन्होंने सेंट्रल एशिया को अपने कब्जे में करने की सोची। मोहम्मद की डेथ के 10 साल के अंदर अंदर अरब इस्लामिक स्टेट का कंट्रोल इजिप्ट से लेकर अफगानिस्तान तक हो गया था। अब जो उस्मान थे वो भी कुरैश कबीले के थे और उन्होंने अपनी एडमिनिस्ट्रेशन में अपने कबीले के लोग ही ज़्यादा शामिल कर रखे थे ताकि उनका कंट्रोल बना रहे। और इस बात से बाकी कबीले के लोग खुश नहीं थे और इसी चक्कर में उनका कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गया और इराक और इजिप्ट में उनके दुश्मनों ने एक होकर उस्मान की हत्या करवा दी। अगले खलीफा थे अली। जब अली ने मक्का की एरिस्टोक्रेसी यानी हायर क्लास सोसाइटी के साथ दो लड़ाइयाँ लड़ी, उसके बाद से मुस्लिम्स के बीच प्रॉब्लम और बढ़ गई।
अली के सपोर्टर्स और दुश्मन दो सेक्ट में बट गए, शिया और सुन्नी। 657 में अली ने प्रॉफिट मोहम्मद की वाइफ आयशा को बैटल ऑफ कमैल में हरा के कूफा को अपने कब्जे में कर लिया, पर वो मुआविया को नहीं हरा सके। अली के दूसरे बैटल में जो सिफिन में हुआ था, इसमें उनके फॉलोअर्स दो भागों में बट गए। कुछ उनके वफादार रहे और बाकियों ने अपना अलग ग्रुप बना लिया और खर्जियों के नाम से आगे जाने गए। और इन्हीं खर्जियों ने अली की हत्या भी करवा दी कूफा के ही एक मस्जिद में। अली की डेथ के बाद उनके फॉलोअर्स ने उनके बेटे हुसैन को अपना लीडर बनाया। 661 में मुआविया को अगला खलीफा बनाया गया और उन्होंने उमैया डायनेस्टी की शुरुआत की। ये थे हमारे चार पहले खलीफा। अब अगला टॉपिक है कि ऐसे क्या चेंजेस थे जो कैलिफ्स यानी खलीफा जीते हुए एरियाज में लेके आते थे। तो हर जीते हुए एरिया में कैलिफ नई एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी लागू करते थे, जिन्हें गवर्नर और चीफ्टेन्स हेड करते थे। उनके main source of income taxes और रेट से लूटा हुआ पैसा होता था। कैलिफ्स के सोल्जर्स अक्सर शहर के बाहरी इलाकों में रहते थे ताकि वो अपने घर वालों के भी करीब रह सकें और कैलिफ की डिमांड पे जल्दी उनके पास भी पहुंच सकें। रूलिंग क्लास और सोल्जर्स को जीती हुई रकम में हिस्सा भी मिलता था और सैलरी भी मिलती थी। और जो नॉन मुस्लिम पॉपुलेशन थी उन्हें अपनी ज़मीन रखने और अपना रिलीजन फॉलो करने का हक था, लेकिन टैक्सेस देने के बाद। तो जब मुआविया कैलिफ बने, उन्होंने अपनी कैपिटल को दमास्कस शिफ्ट कर लिया और बिजेंटाइन एम्पायर के कुछ तौर तरीकों को फॉलो किया। उन्होंने ही इस्लाम धर्म में हेरिडिटरी सक्सेशन की शुरुआत करी और अपने फॉलोअर्स को कन्विंस किया कि उनके बाद उनका बेटा उनकी जगह ले। अब उमैयद एक बहुत पावरफुल स्टेट बन गया था और सिर्फ इस्लाम के प्रिंसिपल्स पे ही नहीं बल्कि सीरियन फौज के दम पे भी। इनके एडमिनिस्ट्रेशन में क्रिश्चियंस भी थे, ज़ोरास्ट्रियंस भी थे, पर मेजॉरिटी मुस्लिम्स ही थे। उमैयद्स हमेशा एकता का संदेश देते थे और अगर कोई कम्युनिटी विद्रोह कर रही है तो उसे इस्लाम के नाम पे दबा दिया जाता था। जब 685 में अब्दुल मलिक पावर में आए तो उन्होंने अरेबिक लैंग्वेज को ऑफिशियल एडमिनिस्ट्रेशन लैंग्वेज बना दिया और इस्लामिक कॉइनेज शुरू की। गोल्ड की दिनार और सिल्वर के दिरहम दोनों ही बिजेंटाइन एम्पायर और ईरानियन कॉइन्स की कॉपी थे, बस फ़र्क इतना था कि उन कॉइन्स पे अरेबिक इंस्क्रिप्शंस थी। और अपनी अरब इस्लामिक आइडेंटिटी को बढ़ावा देने के लिए जेरूसलम में उन्होंने एक पत्थर का गुंबद भी बनवाया। अब बात करते हैं अब्बासिद की। तो अब्बासिद अब्बास के फॉलोअर्स थे और ये अब्बास कौन थे? अब्बास थे प्रॉफिट मोहम्मद के अंकल। अब्बासिद बोलते थे कि उमैयद ईविल हैं और हम ओरिजिनल इस्लाम को रिस्टोर करके रहेंगे।
अब्बासिद विद्रोह खुरासन में शुरू हुआ। यहाँ अरब और ईरान की मिक्स्ड पॉपुलेशन रहती थी। यहाँ के अरब्स को ये बात पसंद नहीं थी कि उमाय्यद्स ने जो वादे उनसे किए थे वो कभी फुलफिल नहीं किए। इसीलिए 750 में मिल के एक बड़े लेवल पे विद्रोह हुआ, जिसमें उमाय्यद्स को हटा के अब्बासिद्स के पास पावर आ गई। इनकी आर्मी को लीड करने वाला एक ईरानियन स्लेव था अबू मुस्लिम, जिसने उमाय्यद के आखिरी खलीफा मारवान को हराया। अब्बासिद्स के राज में अरब्स की इन्फ्लुएंस कम हो गई और ईरानियन कल्चर की ग्रोथ हुई। अब्बासिद्स ने अपनी कैपिटल बगदाद शिफ्ट कर ली टेसीफोन के पास। आर्मी और ब्यूरोक्रेसी को नॉन ट्राइबल बेसिस पे रीऑर्गेनाइज किया गया ताकि सबको प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन मिल सके। अब्बासिद्स ने रिलीजन को और पावरफुल बनाया और कैलिफेट को यानी खलीफा को और पावर्स दे दी। अब देखते हैं कि वो क्या रीजंस थे जिससे कैलिफेट का सिस्टम टूट गया। 810 में आमीन और मामून के फॉलोअर्स के बीच सिविल वॉर छिड़ गई। आमीन और मामून दोनों ही खलीफा हारून अल रशीद के बेटे थे। इससे लोगों के बीच आपसी रंजिशें और बढ़ गईं। इजिप्ट और सीरिया में कई छोटी छोटी डायनेस्टीज यानी राजवंश निकल के आ गए और अब्बासिद सेंट्रल इराक और वेस्टर्न ईरान में सिमट के रह गया। 945 में बुइद्स नाम के कबीले ने बगदाद पे कब्जा कर लिया, पर अब्बासिद्स के खलीफा को ही रिलीजियस हेड बना के रखा। अब इन सब में जो प्रॉफिट मोहम्मद की बेटी थी फातिमा, तो उनके फॉलोअर्स बोलते थे कि हम ही सही हकदार हैं इस्लाम पे रूल करने के। और 1969 में उन्होंने इजिप्ट को अपने कब्जे में लिया और अपना फातिमाद कैलिफेट बना दिया। इन सब में टर्क्स आए थे स्लेव्स और सोल्जर्स बनके, पर धीरे धीरे अपनी स्किल्स और वफादारी के बल पे वो ऊपर चढ़ते गए और पावरफुल पोजीशन गेन करते गए। नेक्स्ट टॉपिक है राइज ऑफ the सल्तनेट्स। पहले बात करते हैं गजनविद सल्तनत की, जो शुरू की थी 1961 में अल्पजिन ने और उसे असली रूप दिया महमूद गजनी ने। बुइद्स की तरह गजनविद भी एक मिलिट्री डायनेस्टी थी जिनकी एक प्रोफेशनल आर्मी थी टर्क्स और इंडियंस की। महमूद गजनी एक गुलाम के बेटे थे, इसीलिए उन्हें सुल्तान का टाइटल लेने की ज़्यादा ही ख्वाहिश थी। कैलिफ भी गजनी को सपोर्ट देने को रेडी थे ताकि शीत पावर से टक्कर ले पाएं। इस बीच सालजुआ टर्क्स तुरान में सामानिड्स और कारखानिड्स के सोल्जर्स की तरह घुसे थे और आगे जाके उन्होंने अपना ही एक पावरफुल ग्रुप बना लिया, दो भाई तुगरिल और चागरी बेग की लीडरशिप में। 1037 में गजनी की मौत का फायदा उठाते हुए सालजुआज ने खुरासन पे कब्जा कर लिया और निशापुर को अपनी कैपिटल बना लिया। इसके बाद सालजुआज ने वेस्टर्न पर्शिया और इराक की तरफ ध्यान दिया और 1055 में बगदाद पे वापस सुन्नी रूल एस्टैब्लिश कर दिया और फिर खलीफा अल केम ने तुगरिल बेग को सुल्तान घोषित कर दिया।
और यहाँ से पॉलिटिकल और रिलीजियस अथॉरिटी के बीच पावर सेपरेट हो गई, यानी अलग अलग हो गई। अब अगर आपको इस स्लाइड में कोई चीज़ समझ नहीं आई तो ज़्यादा टेंशन ना लें, बस इन फैक्ट्स को थोड़ा सा मेमोराइज करने की कोशिश करें कि तुगरिल और चागरी बेग कौन थे या फिर महमूद गजनी कौन थे, ये सब चीज़ें, ठीक है। अब आते हैं क्रूसेड वॉर्स पे। सिंपल शब्दों में बताऊं तो क्रूसेड वॉर का मतलब है धर्म और रिलीजन के नाम पे लड़ाई। तो 1095 से 1291 के बीच क्रिश्चियंस और मुस्लिम्स के बीच कई लड़ाइयाँ हुई जेरूसलम को लेके। कुछ कहानियों के मुताबिक क्रिश्चियन लीडर जिन्हें पोप बोलते हैं, उन्होंने हर सोल्जर को एक क्रॉस भी गिफ्ट किया था। अब थोड़ा डिटेल में देखते हैं कि क्या रीजंस थे इन क्रूसेड वॉर्स के पीछे। 638 में अरब्स ने जेरूसलम पे कब्जा कर लिया था, पर क्रिश्चियंस के मुताबिक ये जगह हमेशा से ही क्रिश्चियंस को बिलोंग करती थी, क्योंकि उनके मुताबिक वहीं पे जीसस की डेथ और रिजरेक्शन हुआ था। इसीलिए क्रिश्चियंस जेरूसलम को वापस लेना चाहते थे। क्रिश्चियंस ने नॉर्मन्स, हंगेरियंस और बाकी स्लेव्स को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर दिया था, तो अब मुस्लिम्स ही मेन एनिमी बचे थे। 11th century में यूरोप में सोशल और इकोनॉमिक चेंजेस भी हुए थे। वहाँ की इकोनॉमी काफ़ी ग्रो कर गई थी ट्रेड और एग्रीकल्चर की वजह से, और मुस्लिम्स मेनली टैक्सेस और लूटपाट से अपनी इकोनॉमी चलाते थे। 1093 में बगदाद के सालजुआ सुल्तान मालिक शाह की मौत ने पूरे सालजुआ एम्पायर को बिखेर के रख दिया। इस मौके का फ़ायदा उठा के पोप और बिजेंटीन एम्परर एलेक्सियस वन ने हाथ मिला लिया और पाक शहर जेरूसलम को फ्री कराने का फैसला किया। पहली क्रूसेड वॉर में फ्रांस और इटली के सोल्जर्स ने सीरिया में एंटीओक पे कब्जा कर लिया और वहां के मुस्लिम्स और जूस को हरा दिया। फ्रांस ने जल्द ही सीरिया और पैलेस्टीन में 4 क्रूसेडर स्टेट्स बना दिए, जिन्हें आउटरीमर के नाम से जाना गया। जब 1144 में टर्क्स ने एडेसा पे कब्जा कर लिया तो पोप ने सेकेंड क्रूसेड वॉर की अपील की। इस टाइम जर्मन और फ्रेंच आर्मी ने मिलकर दमास्कस को कब्जे में लेने की सोची, बट नहीं ले पाए। इसके बाद से ही आउटरीमर की पावर धीरे धीरे कम होने लगी। सलाह अल दिन ने सीरियो इजिप्शियन एम्पायर बनाया और जिहाद के नाम पे क्रिश्चियंस के अगेंस्ट लड़ाई छेड़ दी और 1187 में हरा दिया और तकरीबन पहली क्रूसेड के 100 साल बाद जेरूसलम को वापस कब्जे में ले लिया। जेरूसलम के हार के बाद 1189 में तीसरी क्रूसेड वॉर हुई, पर यहाँ भी क्रिश्चियंस को छोटे मोटे इलाके ही हाथ लगे और 1291 में इजिप्ट के रूलर मामलुक ने ये भी छीन लिए। यूरोप का ग्रेजुअली मिलिट्री इंटरेस्ट खत्म हो गया और उन्होंने अपने इंटरनल मैटर पर ध्यान देना शुरू किया।
इन क्रूसेड वॉर से दो चीज़ें पता चली। पहली कि मुस्लिम्स का काफ़ी हार्श एटीट्यूड था क्रिश्चियंस के लिए और जहाँ मिक्स्ड पॉपुलेशन रहती थी वहाँ ज़्यादा सिक्योरिटी की ज़रूरत थी। दूसरा, क्रूसेड में मुस्लिम्स के जीतने के बावजूद इटालियन ट्रेडर्स का ट्रेड पे दबदबा काफ़ी ज़्यादा था। अब देखते हैं अरेबिया में एग्रीकल्चर डेवलपमेंट कैसे हुई। लोगों का मेन ऑक्यूपेशन ही एग्रीकल्चर था। लोगों को टैक्स पे करना पड़ता था एंड मुस्लिम्स अगर किसी एरिया पे कब्जा करते थे तो यूजुअली खलीफा की फैमिली को वो लैंड गिफ्ट किया जाता था। स्टेट्स भी मेनली एग्रीकल्चर लैंड से टैक्सेस कलेक्ट करके ही अपनी इनकम जनरेट करते थे। मुस्लिम्स जिस लैंड को कल्टीवेट करते थे वहाँ उन्हें अपनी टोटल उपज का 10वां हिस्सा यानी 10% देना होता था टैक्स के रूप में, और बाकियों के लिए ये था 5वां हिस्सा यानी 20%। तो टैक्स बचाने के लिए नॉन मुस्लिम्स कन्वर्ट होने लगे मुस्लिम्स में और इसी वजह से स्टेट को पैसों की कमी हो गई। तो पहले तो खलीफा ने कन्वर्जन पे रोक लगाई, पर बाद में सबके लिए सेम टैक्सेशन पॉलिसी शुरू कर दी। 10th century से स्टेट ने अपने ऑफिसर्स को बोला कि अपनी एग्रीकल्चर से होने वाली इनकम बताओ, जिसे इक्तास बोला गया, क्योंकि जितना स्टेबल एग्रीकल्चर उतना ही स्टेबल स्टेट। कई एरियाज में स्टेट ने इरिगेशन फैसिलिटीज़ को सपोर्ट दिया, डैम बनवाए, कैनाल्स बनवाए, कुएं खुदवाए। इन सब की वजह से कल्टीवेशन में बहुत इंप्रूवमेंट हुआ और प्रोडक्शन काफ़ी बढ़ गई। कई नई फसलें जैसे रुई, संतरे, तरबूज उगाए जाने लगे और बाहर एक्सपोर्ट भी होने लगे। नेक्स्ट टॉपिक है अर्बनाइजेशन इन अरेबिया। तो शहरों में बहुत विकास हुआ क्योंकि शहरों की संख्या बढ़ गई थी। नए नए शहर बनाए जा रहे थे, खास तौर से सोल्जर्स को सेटल करने के लिए, क्योंकि अल्टीमेटली वही तो सीमा पे रह के लड़ते थे। कुछ ही समय में बगदाद की पॉपुलेशन 10 लाख तक पहुंच गई। पुराने शहरों को नया रूप मिला। जब वहाँ की पॉपुलेशन बढ़ी तो वहाँ के लोगों ने ज़्यादा सामान प्रोड्यूस करना शुरू किया, जिससे शहरों के बीच लेन देन शुरू हो गई और एक नेटवर्क सा बन गया। शहरों के ठीक बीच दो इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स होती थी, एक तो बड़ी सी मस्जिद और दूसरा बड़ा सा मार्केट प्लेस, जहाँ सब दुकानदार अपना सामान बेचते खरीदते थे। अब शहर दो पार्ट्स में डिवाइडेड था। शहर के बीच में जहाँ इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स थीं वहाँ तो इंपॉर्टेंट लोग रहते थे और नॉर्मल लोग और सोल्जर्स शहर के बाहरी हिस्सों में रहते थे। वहाँ छोटी मोटी सब्जी और फलों की दुकानें थीं जो ज़्यादा साफ सुथरी भी नहीं थी। नेक्स्ट टॉपिक है कॉमर्स इन अरेबिया। कॉमर्स यानी ट्रेड। तो जब अरेबिया के लोगों के पास पैसे आए तो उनकी डिमांड्स बढ़ी। महंगे और इम्पोर्टेंट गुड्स जैसे मसाला, कपड़े, चीनी मिट्टी के बर्तन और गन पाउडर को इंडिया और चाइना जैसी जगहों से पानी के रास्ते से सिराफ और बसरा तक भेजा जाता था। यहाँ से आगे ऊँटों के ऊपर सामान लाद के लाया ले जाया जाता था। जब ये ऊँटों का कारवान मक्का से हाजी के टाइम पे गुजरता था तो अक्सर काफ़ी भीड़ बढ़ जाती थी।
10th century से रेड सी वाला रूट ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि कायरो ट्रेडिंग सेंटर बन चुका था। कायरो एक जगह का नाम है जो रेड सी के पास है, वो ट्रेडिंग सेंटर बन चुका था और ईस्टर्न गुड्स की डिमांड भी बढ़ गई थी जो रेड सी से ही आते थे, इसीलिए रेड सी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिली। जब लेन देन ज़्यादा मात्रा में होने लगी तो पैसों को भी तवज्जो मिलने लगी। सोने और चांदी के सिक्के बनने लगे। सोना अफ्रीका से और चांदी सेंट्रल एशिया से आती थी। मुस्लिम वर्ल्ड ने पूरी दुनिया को पेमेंट और बिजनेस मैनेजमेंट का एक उम्दा तरीका सिखाया। अच्छा, मेनली जो बिजनेसमैन थे वो अपने फैमिली बिजनेस में ही इन्वेस्ट करते थे और अक्सर स्लेव्स को काम पे लगाते थे। पर कई रईस मर्चेंट्स इन्वेस्टर की तरह भी काम करते थे, जिसमें वो दूसरे मर्चेंट्स को पैसे देते थे और बदले में उनके प्रॉफिट और लॉस में हिस्सा लेते थे। अब आते हैं रिलीजियस लर्निंग इन अरेबिया पे। तो रिलीजियस स्कॉलर्स यानी उलामा के मुताबिक प्रॉफिट का रास्ता ही एकमात्र तरीका है जिससे ईश्वर के मन को जाना जा सकता है। तो मेडिवल टाइम्स में उन्होंने खुद को तफसीर लिखने और मोहम्मद के लाइफ एक्सपीरियंसेस लिखने के लिए खुद को समर्पित किया। कुछ ने कॉमन लॉज तैयार किए जिसे शरिया बोला गया। जब लाइफ काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो गई तो 8th और 9th century में इन्होंने 4 स्कूल्स ऑफ लॉ बनाए, मलिकी, हनाफी, शफी और हनबली। ये सारे नाम किसी ना किसी फ़कीह यानी ज्यूरिस्ट के नाम पे बेस्ड थे। शरिया ने सुन्नी सोसाइटी को हर पॉसिबल लीगल इशू का सोल्यूशन दिया जो मेनली पर्सनल लाइफ से रिलेटेड थे। कुछ रिलीजियस माइंडेड लोगों का एक ग्रुप जिन्हें सूफी के नाम से जाना जाता था, उन्होंने तपस्या के माध्यम से भगवान को जानने की कोशिश की। जितना लोग मटीरियलिस्टिक चीज़ों में बंधे रहते थे उतना ही सूफी इन चीज़ों से दूर रहते थे। अब है secular learning in Arabia. Secular का मतलब है धर्मनिरपेक्ष यानी रिलीजन न्यूट्रल। अब इस्लामिक फिलोसोफर्स भी साइंस से काफ़ी प्रभावित थे। डेली नई नई खोज हो रही थी जिससे इस्लामिक लाइफ पर भी असर पड़ रहा था। स्कॉलर्स नए नए सवाल पूछते थे और नए नए जवाब देते थे। इब्न सिना एक मशहूर डॉक्टर थे जो शरीर के वापस जी उठने वाली बात को नहीं मानते थे। उन्होंने कई फेमस किताबें लिखी जिनमें सबसे मशहूर अल कानून फिल तिब थी, जिसमें 760 से ज़्यादा मेडिसिन के बारे में इंफॉर्मेशन थी। मेडिवल टाइम्स में जिस इंसान की भाषा अच्छी होती थी और जिसका दिमाग क्रिएटिव होता था उसे काफ़ी इंपॉर्टेंस मिलती थी। अबू नवास जो पर्शिया के थे, उन्होंने क्लासिकल पोइट्री में उन मुद्दों को छेड़ा जिन पे इस्लाम ने रोक लगा रखी थी, जैसे वाइन और मेल लव। जब अरब्स ने ईरान पे कब्जा किया तब वहाँ की धार्मिक लैंग्वेज पालवी खत्म होने की कगार पे थी। तब पालवी लैंग्वेज का नया वर्जन जिसे न्यू पर्शियन भी बोला गया सामने आई। रुदाकी नाम के कवि को father of new Persian poetry भी कहा जाता है, जिन्होंने गज़ल और रुबाई जैसी चीज़ों को बनाया।
गजनी के महमूद अपने पास हमेशा पोएट्स का एक ग्रुप रखते थे, जिनमें सबसे उम्दा थे फिरदौसी, जिन्होंने 30 साल में शाहनामा बनाया। शाहनामा का मतलब बुक ऑफ किंग्स, जिसमें 50,000 दोहे हैं। इस्लामिक लिटरेचर में शाहनामा को बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। अब इस चैप्टर का last topic, art and architecture in central Islamic land. Religious buildings हमेशा से एक जगह का सिंबल रही हैं। पहली सेंचुरी की मस्जिदों में एक ओपन कोर्टयार्ड होता था, जहां एक फाउंटेन या तालाब होता था, जहां से जाके एक बड़ा हॉल आता था, जहां लंबी लाइनों में लोग वर्शिप कर सकते थे। हॉल के अंदर दो मेन फीचर्स थे, एक आला यानी मिरहब जो मक्का की डायरेक्शन बताता था, और दूसरा पल्पिट जहां फ्राइडे नून की प्रेयर्स में उपदेश दिए जाते थे। कंस्ट्रक्शन का पैटर्न ऑलमोस्ट सब जगह सिमिलर था, एक आंगन जिसके आसपास बाकी चीज़ें बनाई जाती थीं, चाहे मस्जिद हो या हॉस्पिटल या कुछ और। इस्लाम की रिलीजियस आर्ट में लिविंग बींग्स को इन्वॉल्व नहीं किया जाता था, इसीलिए दो टाइप के आर्ट फॉर्म्स ज़्यादा पॉपुलर थे, कैलीग्राफी और अरबेस्क। इसमें धार्मिक बातें अच्छे अच्छे डिज़ाइन में लिखी जाती थीं। कैलीग्राफिक आर्ट 8th और 9th century में लिखी गई कुरान में भी देखने को मिलता है। तो ये था हमारा फोर्थ चैप्टर। अब ये हैं इस चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इन्हें लिखें और अगर किसी टॉपिक या क्वेश्चन में डाउट आए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में या इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो hit that like button and subscribe to our channel. Keep studying and thanks for watching.